Hello friends, welcome to my channel. आज हम आपको बनाकर दिखा रहे हैं रसगुल्ले का कोफ्ता। रसगुल्ले का कोफ्ता काफ़ी डिलीशियस होता है। ये देखने में तो खूबसूरत है ही और खाने में काफ़ी टेस्टी है। ये सभी को काफ़ी पसंद आता है, बच्चे को भी, बड़े को भी। यहाँ तक कि अगर आपके यहाँ कोई गेस्ट आते हैं तो आप उन्हें भी खिला सकते हैं। आप इसे पूरी के साथ, पराठे के साथ, नान के साथ, सभी के साथ खा सकते हैं। और इसे बनाना भी काफ़ी इजी है और इसके इंग्रेडिएंट सब भी घर पे मौजूद होते हैं। रसगुल्ले बनाने के लिए भी जो दूध होते हैं वो भी। और इसे हमने काफ़ी आसानी से बनाया है। तो इसे हमने कैसे बनाया है और इसके लिए किन किन इंग्रेडिएंट का यूज किया है ये हम आपको दिखा रहे हैं। पहले बनाते हुए सब कुछ दिखा देंगे, दोनों एक साथ हो जाएगा। फ्रेंड्स, रसगुल्ले का कोफ्ता बनाने के लिए सबसे पहले हमें ज़रूरत होगी छेना की। छेना हमने इसे बनाकर रख लिया है। ये एक लीटर दूध का छेना है और इसे हम अच्छे तरीके से मिलाएंगे। मिलाने के लिए कुछ करना नहीं है, सिर्फ हाथों से अच्छी तरीके से मिलाना है। इसे पहले तोड़ेंगे। इस तरह से हमने तोड़ लिया है और इसे काफ़ी अच्छी तरीके से मिलाना है। इसे हमने इतना मिलाया है और मिलाएंगे। ये इस तरह से डो की तरह तैयार हो गया है। और अब हम इसे गोल गोल आकार देंगे। आप आकार किसी भी प्रकार का दे सकते हैं, छोटा, बड़ा या किसी भी और तरीके का आपको चाहिए। गोल की जगह पे लंबा भी या चपटा भी, किसी भी तरीके का आप आकार दे दीजिए, वो रसगुल्ला ही कहलाता है। तो आप कि, किसी भी साइज का दीजिए और किसी भी तरह का दीजिए। फ्रेंड्स, हमने इस तरह से एक लंबा बाकी गोल बना दिया है। आप भी इसी तरह से बना दीजिए। और हाँ, इस तरह से हाथ में घी लग गया है तो आप ये ध्यान दीजिए कि जब आप पनीर बना रहे हो, सॉरी छेना बना रहे हो, तो आप क्या कीजिए कि आप पहले दूध को उबाल लीजिए और उबालने के बाद इसका क्रीम निकाल लीजिए। गाय का दूध है और ज़्यादा घी इस तरह से आता है, तो आप पहले क्रीम निकाल लीजिए और उसके बाद उसका छेना बनाइए। इस तरह से ध्यान रखना ज़रूरी होता है परफेक्ट रसगुल्ला बनाने के लिए। और इसके बाद हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है। कुकर में हम पानी डालेंगे। पानी हम नाप करके डालेंगे। इतने छोटे गिलास से हम तीन गिलास डालेंगे।
और उसे उबलने देंगे। जब उबलने लगेगा तो उसके बाद हम इसमें ये रसगुल्ले डालेंगे। पहले एक डालेंगे और उसके बाद सभी डाल देंगे और उसके बाद हम ढक्कन को बंद कर देंगे। और ढक्कन के बंद करने के बाद हम दो हम पहले एक सीटी लगेगा, उसके बाद हम क्या करेंगे कि कम कर देंगे और आठ मिनट तक लगातार पकाएंगे। हम वो कर देते हैं और तब तक हम बाकी का तैयारी करते हैं, क्योंकि हम रसगुल्ले का कोफ्ता बना रहे हैं तो उसके लिए भी और भी तैयारी करनी पड़ती है, तो हम वो करेंगे और तब तक ये पकता रहेगा। फ्रेंड्स, अब ये पानी उबलने वाला है, उबल रहा है। हम इसमें एक डाल करके चेक करेंगे। हमने एक डाल करके चेक कर लिया है और ये तैर रहा है। तो अब हम इसमें सारे डालेंगे जैसे हमने बताया है, एक एक करके, और उसके बाद जो जो हमने कहा है वो करेंगे। हमने आपको ये इस तरह से करके दिखा दिया है, सोचा कि बोल करके नहीं, दिखा करके आपको दिखाते हैं। फ्रेंड्स, हमारी कढ़ाई गर्म हो गई है। अब हम इसमें ऑयल डालेंगे। ऑयल हमें हल्का सा ही डालना है। ऑयल डालने के बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। प्याज हमने कट करके रखा हुआ है, हमने दो प्याज लिया है। फ्रेंड्स, हमने दो प्याज को अच्छे तरीके से भुनना है, सिर्फ हल्का सा ब्राउन करना है। हमने ऑयल डालने के बाद डायरेक्ट इसे डाला है। प्याज को भूनते समय हम हाफ टी स्पून इसमें चीनी डालेंगे, इससे ये ब्राउन हो जाएगा और हमें चीनी ऐड करना है, इसलिए हमने इसमें चीनी डाला है, हाफ टी स्पून है। अब हम इसमें कटा हुआ दो टमाटर ऐड करेंगे, रेड कलर का टमाटर। हमने कटा हुआ टमाटर ऐड कर दिया है, इसे भी हल्का भूनेंगे। ये हमने बीस काजू लिया है, उसे हमने गर्म पानी में डाल दिया है। हम इसमें आठ बादाम लेंगे और ये भुन चुका है और इसे हम ऑफ कर देंगे और ठंडा करेंगे। ये इस तरह से दिख रहा है, इसमें काजू और बादाम है, वो अभी तक अच्छे तरीके से नहीं ग्राइंड हुए हैं। इसे हम थोड़ा सा एक चम्मच पानी डाल करके ग्राइंड करेंगे। काजू और बादाम रहता है, हाँ, ऐसे तो हमने उसे पानी में, गर्म पानी में भिगो कर रखा था, फिर भी अच्छी तरीके से ग्राइंड नहीं हुए हैं। फ्रेंड्स, तड़के के लिए हमने लिए हैं एक बड़ी इलायची, दो लौंग, थोड़ी सी जावित्री, थोड़ी सी दालचीनी, वन टीस्पून जीरा, दो तेज़पत्ता और एक लाल मिर्च ड्राई वाला। इधर हमने कढ़ाई गर्म करके रख दिया है। अब हम इसमें थोड़ी सी कस्तूरी मेथी को भूनेंगे। कस्तूरी मेथी भूने तो हमेशा सबसे लो फ्लेम पे भूनें और इसकी महक आने लगे तो आप इसे भूनना बंद कर दीजिए और इसे प्लेट में निकाल कर रख लीजिए।
अब हम इसमें दो चम्मच घी डालेंगे। घी डालने के साथ मेल्ट हो गया। अब हम इसमें डाल देंगे और इसे चलाएंगे। ये टू टेबल स्पून है इसलिए ये ज़्यादा है। घी में भुना हुआ ये सब काफ़ी खुशबू आता है और ये घी में भुन रहा है इसलिए थोड़ा लेट लग रहा है ब्राउन होने में। अगर ऑयल रहता तो इसमें तुरंत ये ब्राउन हो जाता। मिर्च अभी रेट का रेट है, थोड़ा सा और टाइम लगेगा। ये हल्का सा ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें प्याज डालेंगे चॉप्ड किया हुआ। इसे हाई फ्लेम पे ही भुनेंगे क्योंकि ये घी वाला रहता है तो ये काफ़ी टाइम लगाता है ब्राउन होने में ही। ये अभी तक कुछ भी असर नहीं हुआ है, हमने हाई फ्लेम पे रखा हुआ है। और अब हम इसमें मसाले डालेंगे। मसाले में हम डालेंगे हाफ टेबल स्पून गार्लिक और जिंजर का पेस्ट हमने इसमें डाल दिया है और इसे भुनेंगे। हल्का सा भुनने के बाद हम सभी मसाले डालेंगे। ये काफ़ी अच्छे तरीके से भुन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। हमने इसमें डाला है हल्दी हाफ टी स्पून, वन टीस्पून हमने डाला है काली मिर्च और जीरे का पाउडर, वन टीस्पून हमने डाला है मिर्च का पाउडर और हमने वन हाफ टी स्पून डाला है धनिए का पाउडर और वन बाय फोर हल्दी का। और इसे भुनेंगे। भुनना एकदम लो पे है क्योंकि हमने इसमें पानी ऐड नहीं किया है, ये घी में ही भुन रहा है तो इसलिए लो पे ही भुनिए। आप चाहें तो सभी मसाले को इकट्ठा करके आप उसमें पानी मिला करके भी भून सकते हैं, लेकिन हमारा घी ज़्यादा था तो हमने इसे इस तरह से भून लिया है। उसके बाद हमने जो पेस्ट बनाया था उस पेस्ट को हम इसमें ऐड कर रहे हैं। हमने कुछ ऐड कर दिया है, कुछ और ऐड करना है। ये भुन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे कस्तूरी मेथी और वन टीस्पून गरम मसाला। गरम मसाला होममेड गरम मसाला है, उसे हम डाल रहे हैं। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। हमने दोनों मसाले को डाल दिया है। अब लास्ट में इसमें हम नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिए। फ्रेंड्स, ये उबलने लगा है। अब हम इसमें रसगुल्ला जो हमने बनाया है उसे डालेंगे। हमने इसमें रसगुल्ला डाल दिया है। अब ये हल्का हल्का उबल रहा है क्योंकि रसगुल्ला जाने से ये थोड़ा ठंडा टाइप का हो गया है।
अब हम इसे थोड़ा देर और पकने देंगे। फ्रेंड्स, यह तीन मिनट हो गया है और इतना काफ़ी है। ये पूरी तरीके से रसगुल्ला की सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसे प्लेट में निकालेंगे और सर्व करेंगे। और हम धनिया का पत्ता ऐड कर रहे हैं। फ्रेंड्स, ये हमारा रसगुल्ले का कोफ्ता बनकर तैयार हो गया है। इसे हमने काफ़ी इजी तरीके से बनाया है और इसे बनाना काफ़ी इजी के साथ साथ काफ़ी अच्छा भी फील कराता है और ये गेस्ट को भी काफ़ी अच्छा लगता है और सभी को पसंद आता है। आप इसे किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप हमें कमेंट करके बताइए कि आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा। अपने फ्रेंड्स में भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो देखने के लिए आपका thanks.